एक प्राचीन कहानी उस समय की जब बनारस के राजा ब्रह्मदत थे। राजा ब्रह्मदत के चार पुत्र थे। बड़े हो गए थे और अब समय आ गया था उन्हें राजपाच की गहरी सीख देने का। एक दन राजा ने अपने बुजुर्ग और बुध्यमान सार्थी को बुलाया, कहा राजकुमारों को पलाश का पेड़ दिखाना है, कृपा दिखाएं। सार्थी मुस्कुराय कहा, जो हुक महराज मगर एक शर्थ है, सबको अलग-अलग एक-एक कर ले जाऊंगा, तब जब मेरी मर्जी होगी। पहली बारी आई बड़े राजकुमार की, सार्थी उन्हें वन में ले गए, और पलाश का एक भव विपेड दिखाया, कुछ महीने बाद दूसरे राजकुमार की बारी आई, कुछ और समय बाद दीसरे की, और फिर शौथे की, जब सब राजकुमारों ने पेड देख लि पूछा, तो भवै बताओ, पलाश का पेड कैसा है? बड़े राजकुमार ने कहा, जली हुई लकडी जैसा, दूसरे ने कहा, बर्गत जैसा, तीसरे ने कहा, मास जैसा, चौते ने कहा, बबूल जैसा, चाहर राजकुमार चाहरों की इतनी भिन्न व्याक्या, और सब अपन सार्थी को बुलाया गया राजा ब्रह्मदत ने उनसे पूछा आपने सबको पलाश ही दिखाया ना जी महराज वो ही एक पलाश का पेड़ जो मन में है चारों को वो ही दिखाया फिर ये इतने अलग-अलग तृष्टी कोण कैसे अब पारी थी सार्थी के हसने की महराज यू है की राजकुमारों ने एक ही पलाश का पेड़ देखा मगर अलग-अलग समय और अलग-अलग परिस्थिती में पहला जब डाल से कली निकलने को ही थी दूसरा जब पेड़ पूरे पत्तों से भरा था तीसरा जब फल लग रहे थे और चौथा जब फूल पूरी तरह से खिले थे अलग-अलग समय अलग-अलग रूप राजकुमारों ने देखा उसके बारे में एक दृष्टी अपनाई एक विचार बनाया और उसे पूर्ण सत्यमान बैठे उन्होंने ये ना पूछा ना ही ये सोचा कि यही पेड अलग-अलग समय कैसा कैसा दीखता है हम भी शायद इन राजकुमारों की ही तरह है कुछ घटना घटती है हम देखते हैं और उसे पूर्ण अडिग सत्यमान बैठते है जी-जी तो ऐसी ही है फेस्बुक पे फोटो देखो कैसे डालती है अरे शर्मा जी इतने भयानक लालची हो मिसिस गुप्तारे वो तो महान है और उनका बेटा तो साक्षात राम ये देवी है वो दानव है ये सही है वो खलत है ये शुब है और वो अशुब है ऐसा ही है सत्य अपनी पूणता में कुछ बलाश के पेड़ की तरह है ये भी है वो भी है और बागी सब भी हम उस सत्य का क्या अंश देखते हैं ये निर्भर हमारे सार्थी याने हमारे मन पर है उसने किस समय किस परस्थिती किस मनस्थिती में हमें उस सत्य के दर्शन कराए उसके अनुसार हमको कोई व्यक्ती या कोई घटना एक रूप में दिखती है दूसरे समय परिस्थिती या मनस्थिती में शायद उसका दूसरा रूप देखे ठीक जैसे हर राजकुमार को पलाश अलग समय अलग दिखा दूसरों पर राज करने से पहले खुद पर राज करना आना चाहिए राजा प्रमदत की सीख अपनानी चाहिए तो जब कभी किसी भी घटना या व्यक्ती के बारे में अपने भीतर कोई अडिग मान्यता बनते देखें नीची या उची तुच्छ या महान सही या गलत दिस अन दिस अलोन इस दूट तो एक बार अपने से जरूर पूछे राजा ब्रमदत के बनारस में उस पलाश के पेड की तरह क्या किसी दूसरे समय किसी दूसरी परस्तिती में मुझे ये कुछ अलग प्रतीत हो सकता है परमसार्थी को प्रणाम सहित आप सब को फ्रेम नमस्कार